जापान के अंदर आज इतना छोटा सा जापान लीडर हो गया सारे वर्ल्ड के अंदर, उसका कारण यही है कि वहाँ पर एक वर्क कल्चर ऐसा बना दिया कि कोई भी व्यक्ति जाता है तो सबसे पहले वहाँ मेडिटेशन रूम में उसको जाना पड़ता है। हर कंपनी में एक मेडिटेशन रूम बनाया जाता है बेसमेंट में।
जी।
पहले उनका मानना ये था कि व्यक्ति के जो भी इमोशंस जनरेट हो उसको निकाल देना चाहिए, और इसीलिए उन्होंने पहले एक नीचे बेसमेंट में एक ऐसा कमरा बनाया था जहाँ एक बूथ बनाया था कि मान लो कि आपको अपने बॉस पर गुस्सा आता है, नीचे आकर के निकाल दो, गाली दो, जो करना है करो आप, bring out those emotions, don't let it be there.
जी। हम्म।
तो ये जो भी आता था मना, पहले पंद्रह दिन में एक बार लोग जाते थे, इमोशंस अपने निकाल करके ऊपर आ जाते थे, रिलीज हो गए, जैसे फ्री हो गए, है ना, खूब गालियां दे करके आ गए बॉस को। फिर उसके बाद देखा गया कि कोई भी चीज बार बार करने से संस्कार बनता है।
करेक्ट।
तो जो पहले पंद्रह दिन में जाते थे, दस दिन में जाने लगे, हफ्ते में जाने लगे, हफ्ते में भी तीन बार जाने लगे, फिर हर रोज जाने लगे, रोज तो हो गया लेकिन दिन में तीन बार जाने लगे।
हम्म। हम्म।
तब उन्होंने रियलाइज किया कि तो बढ़ता जा रहा है और व्यक्ति बहुत फ्रस्ट्रेशन में आ रहे हैं, बहुत एक दूसरे को, और लिटरली वर्क प्लेस पर, पर भी शुरू होने लगा।
करेक्ट। ओके।
तब उन्होंने सोचा कि नहीं, दिस इज नॉट वर्किंग, तो एक मेडिटेशन रूम बना, उसी रूम को मेडिटेशन रूम में ट्रांसफर कर दिया कि जो भी ऐसे आपको नेगेटिव इमोशंस आए, इस मेडिटेशन रूम में आकर बैठ करके रिलैक्स हो जाओ।
या
रिलैक्स हो जाएंगे आप, सारा अपना स्ट्रेस रिलीज कर दो और फिर आप शांत होकर के जाइए।
बिल्कुल।
धीरे धीरे लोगों के जो नीचे कमरे में जाने की आदत थी कम होती गई, बहुत कम ऐसा होने लगा और धीरे धीरे वापस जो एक पॉजिटिव ऊर्जा, क्योंकि मेडिटेशन करने लगे। अब इनका ये कल्चर ये हो गया कि उस मेडिटेशन रूम में कंपलसरी जब घर से आओ तो आपके घर का स्ट्रेस ऑफिस में नहीं आए, नीचे बैठो पाँच मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट बैठो, मेडिटेशन करो, उसके बाद ऑफिस में जाओ। ऑफिस से जाते वक्त भी नीचे जा कर के मेडिटेशन में बैठो, फिर घर जाओ, ताकि ऑफिस का स्ट्रेस घर में नहीं, घर का स्ट्रेस ऑफिस में नहीं।